हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो के अंदर अपने पढ़ते हैं उर्वरकों की मात्रा की गणना करना। ठीक है, यानी कि अपने बहुत सारी फसलों में पढ़ते हैं कि इस फसल के अंदर जैसे गेहूं है कि गेहूं की फसल के अंदर अपने नाइट्रोजन इतने प्रतिशत डालना है या इतने किलोग्राम डालना है, फास्फोरस इतने किलोग्राम डालना है, इसी प्रकार से पोटास इतने किलोग्राम डालना है। तो वो गणनाएं किस प्रकार से होती है, यानी कि अपने डालते हैं सीधे यूरिया का प्रयोग करते हैं नाइट्रोजन के लिए या अन्य किसी भी नाइट्रोजन युक्त फर्टिलाइज़र का प्रयोग करते हैं। उसी प्रकार अपने फास्फोरस देने के लिए DAP का प्रयोग करते हैं, एसएसपी का प्रयोग करते हैं, इस प्रकार से अन्य फर्टिलाइज़र का प्रयोग करते हैं। अपने फर्टिलाइज़र का प्रयोग करते हैं, न कि जैसे बताया जाता है कि नाइट्रोजन देना है मान लो एक सौ बीस किलोग्राम, तो अपने सीधा नाइट्रोजन कहाँ से लाएंगे कि नाइट्रोजन देना एक सौ बीस किलोग्राम। उसका मतलब ये थोड़ी हुआ कि यूरिया देना एक सौ बीस किलोग्राम, उसका मतलब ये नहीं होता है। यहाँ पर नाइट्रोजन देना है एक सौ बीस किलोग्राम, अपने को नाइट्रोजन देना है न कि यूरिया देना है। तो अपने देते हैं यूरिया, यूरिया का छिड़काव करते हैं। उसी प्रकार फास्फोरस मान लो अपने को बता दिया कि अस्सी किलोग्राम फास्फोरस देना है, ठीक है, ये प्रति हेक्टेयर होता है, एक हेक्टेयर के अंदर इतनी मात्रा देनी है। तो अपने देते हैं DAP, तो ये थोड़ी है कि अस्सी किलोग्राम DAP देंगे या एसएसपी देंगे, टीएसपी देंगे, जो भी फर्टिलाइज़र अपने पास है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। अपने को ये मात्रा एक पोषक तत्व की होती है और अपने डालते हैं फर्टिलाइज़र, न कि अपने सीधा पोषक तत्व डालते हैं। तो ये मात्राएं अपने किस प्रकार से निकालते हैं, आज वो चीज़ अपने यहाँ पर पढ़ेंगे। तो इसके लिए कुछ कैलकुलेशन है, यानी किस प्रकार से वो हल की जाती है, वो सारी चीज़ें आज आपको मैं बताऊंगा। तो आज की वीडियो अपने शुरू करते हैं उर्वरक की गणना के साथ। तो जो आपको बोर्ड पर दिखाई दे रहा है, इस प्रकार से अपने किसान है कोई भी, दो हेक्टेयर उसके पास भूमि है, ठीक है, दो हेक्टेयर भूमि है, उसमें वह नाइट्रोजन देना चाहता है सौ किलोग्राम, फास्फोरस देना चाहता है अस्सी किलोग्राम, पोटास देना चाहता है साठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से, ठीक है, प्रति हेक्टेयर देना चाहता है। अब उसके पास में फर्टिलाइज़र कौन कौन से हैं, उसके पास में यूरिया है, DAP है और MOP है, ठीक है, ये तीन फर्टिलाइज़र है। इन तीन फर्टिलाइज़र से वह इन पोषक तत्वों की पूर्ति करना चाहता है, तो कैसे करेगा, ठीक है। अब ये चीज़ें लिखी होती है बुक में, ठीक है, कि इस फसल के लिए इतनी मात्रा आवश्यकता होती है, अपने को निकालनी है ये चीज़ें, ठीक है। किसान ये चीज़ें डालता है, न कि ये चीज़ें डालता है।
अब ये चीज़ें निकालेंगे कि यूरिया की कितनी मात्रा आवश्यक है, D A P की कितनी चाहिए और M O P की कितनी चाहिए। अब अपने को पहले तो पता होना चाहिए कि यूरिया से कौन सी चीज़ मिलती है। यूरिया से नाइट्रोजन मिलता है छियालीस परसेंट, D A P से नाइट्रोजन भी मिलता है और फास्फोरस भी मिलता है। फास्फोरस होता है छियालीस परसेंट और नाइट्रोजन होता है अठारह प्रतिशत, एटीन, ठीक है। और सोलह अड़तालीस की भी ग्रेड होती है, अठारह छियालीस की भी ग्रेड होती है। जो नॉर्मल चलती है वो ये ग्रेड है, ठीक है। अब M O P के अंदर पोटास होता है यानी पोटेशियम होता है, अट्ठावन से साठ प्रतिशत होता है, नॉर्मल साठ प्रतिशत है। अपने को ये पता चल गया कि इतने इतने परसेंट इसके अंदर मिलता है। अब निकालेंगे कैसे कि यूरिया की कितनी मात्रा ज़रूरी है। तो निकालने के लिए पहले अपने को ये देखना है कि कोई भी जो फर्टिलाइज़र है वो सिंगल है या कंपोजिट है, ठीक है। यानी कि जिसके अंदर से एक पोषक तत्व मिल रहा है या किसी में से दो मिल रहे हैं। जैसे D A P में दो पोषक तत्व मिल रहे हैं अपने को। इसका प्रयोग अपने करते हैं फास्फोरस के लिए, परंतु इसमें नाइट्रोजन भी एक्स्ट्रा अपने को मिल रही है। तो जो कंपोजिट हैं वो निकालेंगे पहले, ठीक है, क्योंकि इसमें से फास्फोरस निकालेंगे तो अपने को अठारह प्रतिशत नाइट्रोजन एक्स्ट्रा में यानी फ्री के अंदर मुफ्त में मिल जाएगी, तो इसलिए यह निकालेंगे अपने, ठीक है। यह निकालने के लिए पहले अपने पास सूत्र है, यानी उर्वरक की गणना करने का एक फॉर्मूला है जो आपको पता होना चाहिए। तो जो फॉर्मूला है वो इस प्रकार से है, उर्वरक की मात्रा बराबर, इस प्रकार से आपको पता होना चाहिए। पहले तो इसके अंदर जो मात्राएं हैं वो आपको पता होनी चाहिए, उसके बाद में आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि इसके अंदर कौन सी चीज़ कहाँ पर रखनी है। तो सौ और यहाँ पर आपको रखना है कि जितनी मात्रा आवश्यक है, ठीक है, जितनी पोषक तत्वों की मात्रा आवश्यक है। जैसे नाइट्रोजन की निकाल रहे हैं तो सौ किलोग्राम आवश्यक है, तो यहाँ पर लिखेंगे आवश्यक पोषक तत्व की कुल मात्रा। ये इस सूत्र में थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, परंतु सूत्र चीज़ यही है, ठीक है। अलग किताब में थोड़ा और कुछ लिखा हुआ हो सकता है। इंटू क्षेत्रफल, और जो क्षेत्रफल है वो सदैव हेक्टेयर के अंदर होता है, ठीक है। और बटा के अंदर आएगी ये मात्रा जो किसी फर्टिलाइज़र के अंदर पाई जाती है।
उर्वरक में उपस्थित उस पोषक तत्व की निश्चित मात्रा। ठीक है, इस प्रकार से आपको ये अगर सूत्र आपको याद है तो आप आसानी से कैलकुलेशन कर सकते हैं। कैसे करोगे, सौ लगा दिया, आवश्यक पोषक तत्वों की कुल मात्रा ये हो गई, क्षेत्रफल ये हो गया, जैसे मैंने शुरू में बताया था आपको दो हेक्टेयर खेत के लिए वो ज़रूरी है। ठीक है, ये सारी जो आंकड़े हैं वो प्रति हेक्टेयर है, इसलिए यहाँ पर क्षेत्रफल दो हेक्टेयर। उर्वरक में उपस्थित उस पोषक तत्वों की निश्चित मात्रा, यानी कि ये चीज़ यहाँ आ जाएगी और ये चीज़ जो है यानी किसी भी फर्टिलाइज़र में उस पोषक तत्वों की कितनी मात्रा है, तो वो चीज़ अपने नीचे रखेंगे। आगे बात करते हैं, इसमें मैंने पहले बताया था जो संकुल है यानी कंपोजिट है, जिसमें दो पोषक तत्व या तीन पोषक तत्वों की मात्रा पाई जाती है, उनकी पहले बात करते हैं। तो उनकी पहले बात करेंगे तो इसमें पहले अपने निकालेंगे फास्फोरस की गणना करेंगे कि फास्फोरस की कितनी मात्रा की आवश्यकता पड़ेगी। तो फास्फोरस की निकालने के लिए अपने को DAP की मात्रा की आवश्यकता पड़ेगी, यानी DAP कितनी चाहिएगी। तो DAP निकालने के लिए सौ इंटू आवश्यक पोषक तत्वों की कुल मात्रा कितनी चाहिए, फास्फोरस कितना चाहिए अपने को अस्सी इंटू दो हेक्टेयर के लिए निकाल रहे हैं दो। ठीक है, जितना हेक्टेयर है मैंने पहले बताया था आपको कि कोई किसान है वो दो हेक्टेयर खेत के लिए, और ये चीज़ें हैं प्रति हेक्टेयर। ठीक है, तो इसलिए इसको दो से गुणा करना पड़ेगा। उर्वरक में उपस्थित उस पोषक तत्वों की निश्चित मात्रा, तो DAP के अंदर फास्फोरस की कितनी मात्रा होती है, ये रही छियालीस परसेंट। अब इसको हल करना पड़ेगा, इसका आएगा, ठीक है, ये दो हेक्टेयर के लिए है, यहाँ पर प्रति हेक्टेयर मत लगा देना, ये दो हेक्टेयर के लिए है। ये मैंने कैलकुलेशन एक्स्ट्रा में की है, आप करके देख लेना। ठीक है, तो अपने इसको यानी जीरो फिगर के अंदर इसको अपने ये भी कह सकते हैं, यानी तीन सौ अड़तालीस किलोग्राम ये किसकी मात्रा आई है यहाँ पर, D A P की मात्रा आई है। तो ये चीज़ धीरे धीरे एक एक चीज़ को समझते चलोगे तो आसानी से आ जाएगा, वरना ये सवाल जो है छः साल ही आपके क्लियर नहीं हो सकता। तो अगर धीरे धीरे इसको समझ कर चलोगे तो एक एक स्टेप बाय स्टेप तो समझ में आ जाएगा। इतने समझ में आ गया, नॉर्मल सी चीज़ है, सौ लगाना है, गुणा के अंदर जितनी आवश्यक है मात्रा ये ज़रूरी है अपने पास, दो हेक्टेयर है और छियालीस प्रतिशत इसमें फास्फोरस पाया जाता है। कैलकुलेशन करेंगे तो तीन सौ अड़तालीस समथिंग आएगा, ठीक है। अब ये आ गई डी ए पी की मात्रा। अब आगे अपने निकालते हैं इसमें, यानी कि कुछ मात्रा में नाइट्रोजन भी मिलेगा तो वो कैसे मिलता है। अब अपने बात करेंगे इसमें, यानी कि ये मात्रा जो अपनी है ये चीज़ अपने निकाल दी है। अब इसमें आगे बात करेंगे, इसमें से जो अठारह प्रतिशत है वो नाइट्रोजन है। इसमें सीधा भी निकाल सकते हैं अपने, यानी तीन सौ अड़तालीस का अठारह प्रतिशत, ये तो है सिंपल ट्रिक, ठीक है, इससे निकाल सकते हैं। इसको अगर अपने मान लो कटिंग करते हैं तो इसका जो आंसर है वो आएगा बासठ पॉइंट चौंसठ, या फिर इसको अपने बोल सकते हैं तिरसठ के जी, ठीक है। ये दो के दो हेक्टेयर के लिए यानी नाइ, नाइट्रोजन की मात्रा है वो तिरसठ के जी आ जाती है। अगर इसको अपने समझ कर करते हैं तो वो इस प्रकार से होगा, यानी ये मात्रा अपने निकाल ली है पीछे। अब अपने बात करते हैं यानी सौ के जी डी ए पी से नाइट्रोजन मिलता है। अब ये चीज़ तो पता होनी चाहिए भाई, सौ किलोग्राम नाइट्रो डी ए पी से नाइट्रोजन कितना मिलेगा, ये डी ए पी है, सौ किलोग्राम डी ए पी से नाइट्रोजन मिलता है अठारह प्रतिशत, तो यानी अठारह किलोग्राम मिलेगा, ठीक है। एक से मिलेगा, जैसे अपने छोटी क्लासेज में करते हैं वही सिस्टम है, ठीक है। एक से मिलेगा अठारह बटा सौ, तीन सौ अड़तालीस किलोग्राम डी ए पी अपने को टोटल देना है, तो तीन सौ अड़तालीस के जी से कितना मिलेगा, वही सिस्टम है, ठीक है। अब इसको अपने हल करते हैं तो इससे अपने को वही आंसर आएगा जो मैंने पीछे यहाँ पर ये निकाला है, ये चीज़ आ गई, सेम कॉपी है, तो राउंड फिगर के अंदर तिरसठ के जी हो जाएगा। तो कहने का मतलब है यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ तिरसठ के जी मिल चुका है और ये जो है तीन सौ अड़तालीस के जी, ठीक है। डी ए पी तीन सौ अड़तालीस के जी अपने को डालना पड़ेगा, जिसमें तिरसठ के जी जो है वो मिलेगा, फ्री के अंदर मिल जाएगा। तिरसठ के जी मिल रहा है यहाँ पर इसमें से, ठीक है। अब आगे क्या होगा वो जानते हैं अपने।
अब आगे अपने बात करते हैं, नाइट्रोजन अपने को तिरसठ किलोग्राम मिल गई है, टोटल कितनी देनी है, सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर देनी है, यानी दो हेक्टेयर के लिए कितनी हो गई, दो सौ किलोग्राम। सॉरी यूरिया देना है इतना अपने को। अपने पास जो नाइट्रोजन है वो दो सौ किलोग्राम के अकॉर्डिंग यूरिया से देना है, ठीक है। तिरसठ किलोग्राम अपने DAP के थ्रू दे दी है, ठीक है। तो दो सौ में से तिरसठ माइनस कर दो, ठीक है। अब दो सौ में से तिरसठ माइनस करने के बाद में क्या बचेगा, जितनी भी मात्रा आएगी उसकी, तो वो अपने को नाइट्रोजन बच जाएगी, और जो किससे देनी है, यूरिया से अपने को देनी है। तो बाकी कितना बच गया, वन थ्री सेवन, एक सौ सैंतीस किलोग्राम बच गया है, ठीक है। एक सौ सैंतीस किलोग्राम बच गया है, जो क्या है कि नाइट्रोजन है, और वो किससे अपने को पूर्ति करनी पड़ेगी, यूरिया से। अब यूरिया डालेंगे अपने, ठीक है। तो वही सिस्टम, अब अपने को सौ किलोग्राम ध्यान में नहीं रखना, एक सौ सैंतीस किलोग्राम ध्यान में रखना है, क्योंकि जो बाकी की जो अपने टोटल कितनी देनी थी दो सौ किलोग्राम, और जो एक ए, कुछ मात्रा में जो तिरसठ किलोग्राम है वो DAP से पूरी कर दी है, बाकी बच गई एक सौ सैंतीस किलोग्राम, अब वो देते हैं अपने, ठीक है। सूत्र जो पीछे करवाया है वही सौ इंटू टोटल मात्रा कितनी देनी है एक सौ सैंतीस, कितने हेक्टेयर के लिए, तो वो अपने यहाँ पर निकाल ली है, ठीक है। दो हेक्टेयर के लिए है ये, तो यहाँ पर अपने को नहीं रखना है, ठीक है, समझ गए। यानी कि दो हेक्टेयर के लिए अपने यहाँ पर निकाल ली है मात्रा, तो यहाँ पर नहीं रखना है, क्योंकि यहाँ पर दो सौ कर दिया है, अगर सौ में से निकालते तो ज़रूरी था। अब यूरिया के अंदर नाइट्रोजन निकाल रहे हैं, तो यूरिया में नाइट्रोजन कितना था, छियालीस परसेंट। हल करो इसको आप, यानी जो ये मात्रा है वो लगभग आएगी two nine nine point something है, तो अपने राउंड फिगर के अंदर तीन सौ किलोग्राम मान लेते हैं, ठीक है। कैलकुलेशन कर लेना आप। तो ये जो मात्रा आई है वो किसकी है, यूरिया की। साथ साथ में समझते रहोगे तो बिल्कुल इजी है, वरना कैलकुलेशन ऊपर नीचे हो जाएगी तो टफ हो जाएगा सारा सिस्टम। अब अपने थोड़ा सा गौर करने वाली बात है कि DAP अपने शुरुआत के अंदर दी थी, यही फॉर्मूला लगाया था वहाँ पर, ठीक है। तीन सौ अड़तालीस किलोग्राम टोटल दी थी, जिसमें से क्या अठारह प्रतिशत है वो नाइट्रोजन भी उसके अंदर शामिल हो गया, फ्री फंड में मिल गया। तो तिरसठ किलोग्राम जो है ना वो नाइट्रोजन कट गया है, और उससे एक सौ सैंतीस किलोग्राम अपने को नाइट्रोजन और देना था, वो किससे दिया है, यूरिया से दिया है, यानी छियालीस प्रतिशत यूरिया से दे दिया। तो तीन सौ किलोग्राम अपने को यूरिया डालनी पड़ेगी, ठीक है।
तीन सौ किलोग्राम यूरिया, और ये भी इसके अंदर कंबाइंड है, ठीक है। यानी कहने का मतलब है टोटल यूरिया की आवश्यकता कितनी पड़ेगी, तीन सौ तिरसठ किलोग्राम, अगर D A P न दे तो, ठीक है। और D A P दे रहे हैं तो अपने को तीन सौ किलोग्राम यूरिया की आवश्यकता पड़ेगी। टोटल नाइट्रोजन जैसे अपने दो सौ किलोग्राम दे रहे हैं तो उसके लिए नाइट्रोजन युक्त फर्टिलाइज़र अगर उसमें काम में लेते हैं तो इतनी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। अब ये दो फर्टिलाइज़र हो गए। अब तीसरा है, तीसरा M O P, वही सिस्टम है, सौ इंटू सूत्र लगा के ध्यान से देख लेना कि सूत्र के अंदर सही बैठ रहा है या नहीं, उसी के अकॉर्डिंग करना, रटोगे तो समझ में नहीं आएगा। सौ इंटू कितनी मात्रा देनी है, साठ, कितने हेक्टेयर के लिए, दो हेक्टेयर के लिए, बटे में कितनी मात्रा होती है, साठ प्रतिशत। तो ये तो सिंपल सा ही है, इसका आंसर दो सौ के जी आ जाएगा, ठीक है। साठ से साठ दो सौ के जी आ गया। ये होता है क्वेश्चन, ठीक है। अब ये सीधा मैंने थोड़ा हार्ड है वो वाला करवा दिया, कंपोजिट वाला। तो अगर यहाँ पर कोई दूसरा फर्टिलाइज़र होता, जैसे एस एस पी होता, यहाँ पर D A P की जगह एस एस पी होता, सिंगल सुपर फॉस्फेट, तो उसमें क्या होता है, सोलह प्रतिशत फॉस्फोरस होती है, तो सोलह प्रतिशत फॉस्फोरस उससे निकाल लेते हैं। अगर कंपोजिट न हो तो यहाँ ऊपर से ही लगते हैं, नाइट्रोजन इससे निकल जाती, तो नाइट्रोजन इससे निकलती तो क्या होता, सौ इंटू कितनी चाहिए, सौ गुणा दो हेक्टेयर बटे छियालीस, इसको हल करते जो भी आंसर आता तो वो हो जाती यूरिया के लिए। एस एस पी की निकालते सौ इंटू कितनी मात्रा की आवश्यकता है, अस्सी किलो गुणा दो बटे कितना होता है, सोलह प्रतिशत, जो आंसर आता एस एस पी की मात्रा आ जाती। एम ओ पी की मात्रा जैसे यहाँ पर निकाली है वही है, ठीक है। और अगर कंपोजिट आ जाए तो जो मैंने सारा कुछ पंद्रह बीस मिनट में आपको समझाया है वो चीज़ें होंगी, ठीक है। तो ये थी अपने पास उर्वरक की गणना करने की विधि, किस प्रकार से उर्वरकों की गणना करते हैं। तो अपने बुक के अंदर ये चीज़ें दी हुई होती हैं, ठीक है। नाइट्रोजन इतना देना है, फास्फोरस इतना, पोटास इतना, अपने को ये चीज़ें डालनी होती है, किसान ये चीज़ें डालता है, तो किस प्रकार से गणना करेंगे। अब समझ में आ गया कि साठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से दो हेक्टेयर में कोई किसान पोटास की मात्रा डालता है तो उसको दो सौ किलोग्राम एम ओ पी डालने की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। और अगर पूछा जाए कि फास्फोरस अस्सी किलोग्राम प्रति हेक्टेयर दो हेक्टेयर में डालना है, ठीक है, यानी कि एक सौ साठ किलोग्राम हो गया दो हेक्टेयर के लिए, तो एक सौ साठ किलोग्राम फास्फोरस डालने के लिए अपने को D A P की तीन सौ अड़तालीस किलोग्राम मात्रा की आवश्यकता होगी। तो ये कैलकुलेशन थी, इसको आप आराम से समझ सकते हैं वीडियो को धीरे धीरे करके।
और साथ में आप थोड़ी बहुत अपनी तरफ से जो न्यूमेरिकल है वो बनाकर हल कर सकते हैं। तो ये छोटी सी कोशिश थी मेरी, कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं दोबारा बता दूंगा। धन्यवाद।